जब हम किसी इंडिविजुअल स्टॉक किसी कंपनी का शेयर खरीदते हैं तो उसमें निवेश करने से पहले कुछ जरूरी पैरामीटर्स देखने होते हैं। सबसे पहले तो उसके करंट मतलब फाइनेंशियल्स क्या हैं, उसमें होल्डिंग्स किस किस की हैं। तो आज एक जो जरूरी सबसे पैरामीटर होता है वो होता है डीआईज। अब डीआईज में कौन आते हैं? म्यूचुअल फंड भी आते हैं, यानी कि किसी कंपनी एक्स वाई जेड कंपनी का स्टॉक है तो उसको कितने म्यूचुअल फंड ने अपने पोर्टफोलियो में ऐड किया हुआ है। तो आज इसी के बेस पर टॉप 20 STOCKS के बारे में आपको बताऊंगा और यह भी बताऊंगा कि इन 20 STOCKS के अंदर से मेरे पोर्टफोलियो में कौन-कौन से स्टॉक हैं। और ये जो 20 STOCKS की लिस्ट है ये ओपन एंडेड म्यूचुअल फंड्स के बेस पर है, यानी कि ओपन एंडेड म्यूचुअल फंड्स जो हैं उनमें इस कंपनीज की इतनी होल्डिंग है। ठीक है, ओपन एंडेड म्यूचुअल फंड क्या होते हैं? ऐसे फंड्स, ऐसे म्यूचुअल फंड जिनमें कि आप कभी भी बाइंग एंड सेलिंग कर सकते हो, कोई भी यहां पर लॉक इन पीरियड नहीं होता है। तो इस प्रकार के फंड को ओपन एंडेड फंड कहते हैं। ये डेटा 31 अक्टूबर 2023 तक का डेटा लिया गया है, यानी कि लेटेस्ट ही डेटा है। और यहां पर एक तो फंड काउंट देखने को मिलेगा, फिर आगे स्टॉक, फिर आगे दिखेगा आपको वैल्यू करोड़ से, यानी कितनी वैल्यू ये फंड्स जो है मिलाकर इस कंपनी में इन्वेस्टेड है। ठीक है, तो चलिए लिस्ट को शुरू कर लेते हैं। और यदि आपको अपना बाइंग डिसीजन बनाना है तो इस लिस्ट के बेस पर आप नहीं बना सकते हो। यदि कोई आपको शॉर्ट लिस्ट करना है इसमें से स्टॉक फॉर लॉन्गर पीरियड, यानी कि टॉप 20 कंपनीज हैं तो ब्लू चिप कंपनीज होंगी मैक्सिमम इनमें से, तो आपको सेफ्टी के साथ एक कंसिस्टेंट रिटर्न, यानी कि बहुत ज्यादा रिटर्न भी नहीं देंगे लेकिन सेफली आपको रिटर्न बनाकर दे देंगे। जैसे कि मैंने पिछली वीडियो आपके साथ साझा किया था, एक सेक्टोरल म्यूचुअल फंड को लेकर थी, तो वहां पर भी लार्ज कैप STOCKS को जो है उन्होंने अपने पोर्टफोलियो में होल्डिंग बनाई हुई थी। तो ये हमेशा बेटर रहता है कि यदि आप इंडिविजुअल स्टॉक खरीदना चाहते हो तो rather than shifting in a mutual fund आप डायरेक्टली इन STOCKS को खरीद सकते हो। पहले नंबर पर फंड काउंटर देखिए 550, यानी कि एचडीएफसी बैंक के अंदर 550 ओपन एंडेड म्यूचुअल फंड ने Investment किया हुआ है और वैल्यू बनकर आती है 1,92,835 करोड़ में है। ये जो भी वैल्यू है वो करोड़ के अंदर है। ठीक है, यानी कि सबसे ज्यादा जो है होल्डिंग वो एचडीएफसी बैंक को म्यूचुअल फंड ने अपने पोर्टफोलियो में दी हुई है। इसके बाद पांच सौ बासठ, अब ज्यादा मतलब नंबर ऑफ स्कीम में ज्यादा नहीं, ज्यादा का मतलब है वैल्यू वाइज 1,92,835 करोड़। इसके बाद देखिए आईसीआईसीआई बैंक में पांच सौ बासठ जो है इक्विटी फंड के अंदर है आईसीआईसीआई बैंक का स्टॉक और इसमें 1,54,814 करोड़ की जो Investment है। इसके बाद तीसरे नंबर पर चार सौ बहत्तर म्यूचुअल फंड्स ने जो है यहाँ पर अपने पोर्टफोलियो में रखा हुआ है और इस स्टॉक का नाम है रिलायंस इंडस्ट्रीज। ठीक है, रिलायंस इंडस्ट्रीज 1,01,836 करोड़ का Investment म्यूचुअल फंड्स ने इसके अंदर किया हुआ है। इसके बाद इन्फोसिस देखिए, सारी टॉप की कंपनीज आपको देखने को मिलेंगी। ये वो कंपनीज हैं जिन लोगों ने इन कंपनीज में 5, 7, 10 साल पहले Investment किया होगा, उनको पता है कि कंपनीज किस तरीके से रिटर्न बनाकर देती हैं। ठीक है, तो यदि आपके पोर्टफोलियो में है इनमें से कोई भी कंपनी तो कमेंट करके बताइएगा, लास्ट तक देख लेते हैं। इन्फोसिस के अंदर बयानवे हजार नौ सौ तिरसठ करोड़ का जो है Investment है। L and T Larsen and Toubro छियासठ हजार पांच सौ इक्यानवे करोड़ और चार सौ इक्यावन म्यूचुअल फंड्स के अंदर इसने जगह बनाई हुई है। आगे है एक्सिस बैंक, देखिए टॉप टॉप की प्राइवेट बैंक अभी तक आ चुकी हैं। एक्सिस बैंक के अंदर इकसठ हजार नौ सौ सत्रह करोड़ की जो है बाइंग म्यूचुअल फंड्स ने की हुई है एज ऑन अक्टूबर थर्टी फर्स्ट दो हज़ार तेईस, ठीक है। इसके बाद State Bank of India number one जो पीएसयू बैंक है, गवर्नमेंट बैंक है, इसमें भी अट्ठावन हजार छह सौ पैंतालीस करोड़ की जो है बाइंग म्यूचुअल फंड्स ने की हुई है और यहाँ पर चार सौ उनचास स्कीम ने अपने पोर्टफोलियो में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के स्टॉक को जगह दी हुई है। इसके बाद भारतीय एयरटेल अट्ठावन हजार के आसपास की जो है बाइंग इसमें की हुई है। मेन उद्देश्य क्या है, अब इससे समझने वाली बात क्या है कि अभी लेटेस्ट डेटा के अकॉर्डिंग टॉप ट्वेंटी कंपनीज ये हैं। अब जब कोई भी म्यूचुअल फंड, भले वो स्मॉल कैप हो, मिड कैप हो, लार्ज कैप हो, मल्टी कैप हो, फ्लेक्सी कैप हो, तो वो अपने पोर्टफोलियो को स्टेबलाइज करने के लिए, अब वहां पर ऐसा नहीं कि मोर देन फिफ्टी परसेंट यदि इन्हीं कंपनीज में Investment किया हुआ है तब तो जो पोर्टफोलियो के, जो म्यूचुअल फंड के रिटर्न होंगे वो इन्हीं के लिए डेडिकेटेड होंगे, जैसा ये बिहेव करेंगे वैसा ही रिटर्न देखने को मिलेंगे। तो यदि अप टू थर्टी परसेंट और मैक्सिमम ट्वेंटी फाइव परसेंट तक है तो बहुत ही अच्छा है। यदि किसी मिड कैप या स्मॉल कैप को कंसिडर करें, उसमें ये प्रकार की कंपनियां हैं तो स्टेबिलिटी के लिए भी ठीक है, प्लस बाकी की कंपनी जो होंगी मिड कैप या फिर स्मॉल कैप, वो आपके रिटर्न को बहुत ज्यादा ऊपर लेकर जा सकती हैं, एक बैलेंस बना रहेगा, ठीक है। इसके बाद देखिए आईटीसी उनचास हजार आठ सौ साठ करोड़ की Investment इसके अंदर है और जी यहाँ पर आईटीसी में तीन सौ चौंसठ स्कीम ने Investment किया हुआ है। एनटीपीसी पैंतालीस हजार के आसपास, टीसीएस देखिए आईटी सेक्टर की अगेन बड़ी कंपनी है, इससे ऊपर इन्फोसिस का लेवल है। इन्फोसिस अपने हाई टाइम प्राइस से बहुत डाउन चल रहा है, पिछले कई महीने से डाउन चल रहा है, ठीक है। जो उन्नीस सौ रुपए का इसका हाई टाइम प्राइस है, यानी कि always all the time high जो हो गया है इसका, ठीक है, तो वहां से अभी लगभग चौदह सौ के आसपास है, पांच सौ रुपए टूटा हुआ है शेयर। तो इसमें जरूर एक ना एक दिन रिकवरी आएगी, धीरे धीरे आ रही है, और जब आएगी तो जो लोग आप सोच रहे हैं कि बहुत महंगा है, या फिर फॉर एग्जांपल केवल बता रहा हूं, बाकी के Stocks भी ऐसे ही हैं कुछ इनमें से, ठीक है। इसके बाद देखिए टीसीएस हो गया, टीसीएस का तो बजाज फाइनेंस चालीस हजार की Investment इसके अंदर है लगभग, और जी तीन सौ नौ स्कीम ने Investment किया हुआ है। मारुति सुजुकी और नंबर ऑफ स्कीम जो फंड काउंट बता रहा हूं आपको, इससे क्या बनता है, मतलब निकल कर आता है कि ज्यादा स्कीम का ट्रस्ट उस पर्टिकुलर कंपनी में है। जैसे कि नंबर वन पर पांच सौ पचास एचडीएफसी, लेकिन उससे भी ज्यादा आईसीआईसीआई बैंक को अपने पोर्टफोलियो में जगह दी हुई है, ठीक है। तो ये आपको देखना जरूरी है, ठीक है। इसके बाद मारुति सुजुकी अड़तीस हजार के लगभग Investment है और मारुति सुजुकी को चार सौ दो स्कीम ने अपने पोर्टफोलियो में जगह दी हुई है। कोटक महिंद्रा बैंक देखिए, बैंकिंग सेक्टर से तो मैक्सिमम टॉप की बैंक्स आ चुकी हैं, पीएसयू भी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया इसमें आ चुकी है लिस्ट में, ठीक है। तो कोटक महिंद्रा में चौंतीस हजार लगभग चौंतीस हजार सात सौ अठासी करोड़ की Investment है और तीन सौ तेईस स्कीम ने अपने पोर्टफोलियो में जगह दी हुई है। इसके बाद सन फार्मा, फार्मा सेक्टर की कंपनी है, तो यहां पर सन फार्मा में चौंतीस हजार तीन सौ पिचासी करोड़ की जो Investment है और तीन सौ अट्ठानवे कंपनीज ने यानी म्यूचुअल फंड्स ने अपने पोर्टफोलियो में ऐड किया हुआ है। इसके बाद एचसीएल टेक्नोलॉजी देखिए, आईटी सेक्टर की भी अच्छी अच्छी कंपनीज इसमें जो है आपको देखने को मिल जाएंगी। अट्ठाईस हजार सात सौ उनचास करोड़ की इन्वेस्टिंग, दो सौ छियानवे म्यूचुअल फंड्स। हिंदुस्तान यूनिलीवर, ये भी स्टॉक काफी समय से जो है कंसोलिडेशन फेज में चल रहा था, ठीक है। और जी तीन सौ पच्चीस कंपनी जो म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टेड है, महिंद्रा एंड महिंद्रा, मारुति सुजुकी के बाद ऑटो सेक्टर की कंपनी महिंद्रा एंड महिंद्रा आपको देखने को मिल रही है, चौबीस हजार तीन सौ सड़सठ करोड़ की Investment इसके अंदर है। इसके बाद देखिए सेकंड लास्ट कंपनी है अल्ट्राटेक सीमेंट, बाईस हजार करोड़ की लगभग Investment, तीन सौ इकसठ म्यूचुअल फंड में जगह मिली हुई है इसको।
लास्ट है कोल इंडिया, 20,930 करोड़ के Investment के साथ 220 म्यूचुअल फंड ने अपने पोर्टफोलियो में इसको ऐड किया हुआ है। अब ये तो हमने देख लिया कि 20 कंपनी कौन-कौन सी हैं जो कि ओपन एंडेड म्यूचुअल फंड की चॉइस है, टॉप 20 कंपनीज बनी हुई हैं। इनमें से जो शॉर्ट लिस्ट कर सकते हो आप कर लीजिए। यदि आपको लगता है कि आप सेफर साइड पर Investment करके चलते हो, और मैं आपको हमेशा बोलूंगा यदि म्यूचुअल फंड में या फिर आप इक्विटी में डायरेक्ट Investment करते हो तो कुछ ना कुछ पोर्शन अपना large cap blue chip companies में जरूर रखिएगा। भले ही रिटर्न कम मिले लेकिन सेफ्टी भी देखना बहुत जरूरी है। बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि इवन उधार लेकर Investment करने की कोशिश करते हैं, trading करने की कोशिश करते हैं, बर्बाद हो जाओगे, इन सब चीज़ों से बच के रहिए, ठीक है। ये बात जिन लोगों को समझ में आती है तो समझ लीजिए आप। यदि आप ऐसा सोचोगे कि उधार लेकर किसी से पैसा और लेकर मांगकर Investment कर देते हैं, कभी नहीं करना है। जितना है उतना कीजिए, लेकिन उधार के पैसे को कभी निवेश नहीं करना है, खासकर इक्विटी मार्केट। इसके बाद मैं आपको बताता हूं कि मेरे पोर्टफोलियो में इनमें से कौन-कौन सी कंपनीज हैं। आपने देखी होंगी, एच डी एफ सी बैंक है, आई सी आई सी आई बैंक है, रिलायंस है, इन्फोसिस है, लार्सन एंड टुब्रो है, तो मेरे पोर्टफोलियो में है। इसके बाद देखिए भारतीय एयरटेल, बजाज फाइनेंस, कोटक महिंद्रा, सनफा, एच सी एल टेक है। तो ये छह कंपनीज इस टॉप 20 कंपनीज की लिस्ट में से मेरे पोर्टफोलियो में है और छह कंपनीज को मैंने ठीक-ठाक इनको एलोकेशन दी हुई है, जो मतलब मेरा अब परसेंटेज वाइज मैंने शेयर किया था, कोई ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा पोर्टफोलियो है और एक दिन में कुछ होता नहीं है। धीरे-धीरे करके जब पैसा है आपके पास, थोड़ा सा पैसा लगा दिया, 2000, 5000, 20000, 10000 जितना हुआ, जब मार्केट की कंडीशन आपको लगे कि हाँ ठीक है अब मार्केट मेरे हिसाब से नीचे आ गया है तो मैं इतना मेरे पास पड़े हुए खरीद लेता हूँ। यदि आपको लगता है कि हाँ ठीक है मैं इनको रोक नहीं पाऊंगा, तब वो दूसरी कंडीशन है। लेकिन मैं तो अपने आप पास होल्ड करके और मुझे लगता है कि मार्केट गिर गया, तो ये एक स्ट्रेटजी होती है मार्केट में पैसा बनाने की, ये कोई नहीं बताएगा आपको। यदि आप हाई टाइम पर खरीदोगे और आपको बहुत से लोग बोलेंगे कि buy higher and sell highest, ठीक है, यानी कि ऊंचाई पर, यानी मार्केट में जो अभी हाई लेवल पर है खरीद लो, इससे ऊपर जब जाएगा तो बेच लेना, बिल्कुल ठीक बात है उनकी। मार्केट जो हाई टाइम है उसको भी क्रॉस करके ऊपर तो जाना ही है। लेकिन जो बेस्ट स्ट्रेटजी है वो यही है, अच्छी कंपनीज अच्छे प्राइस पर खरीदो। अच्छा प्राइस कौन सा? जब कंपनीज किसी कारण से या तो ओवरऑल मार्केट में कुछ ऐसा डिक्रीज यानी कि गिरावट आ गई है, या फिर कंपनी में कुछ एक्सटर्नल रीजन की वजह से या छोटे मोटे कारण की वजह से, अम, शॉर्ट टर्म के लिए गिरावट देखने को मिल रही है, तब ऐसी कंपनीज को खरीदना चाहिए। तो उम्मीद करता हूं कि कुछ आपको समझ में आया होगा और कुछ सपोर्ट करेगा कि आपको एक शॉर्ट लिस्ट करने में। आप यदि चाहो तो बता सकते हो कि कौन से कौन से Stocks इन ट्वेंटीज में से आपके पोर्टफोलियो में हैं। मिलते हैं कल एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।